Hey guys, welcome education GK. तो गाइस, पंजाब बोर्ड सर्विस सिलेक्शन बोर्ड की तरफ से आज एक बहुत ही बड़ी एंड इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन अपलोड हुई है। ये जो नोटिफिकेशन है वो है जीरो चार दो हज़ार सोलह क्लर्क के रिक्रूटमेंट के रिगार्डिंग। तो गाइस, आप सभी को पता ही है कि छब्बीस ग्यारह दो हज़ार अठारह से लेकर तीन जनवरी दो हज़ार उन्नीस तक क्लर्क जीरो चार दो हज़ार सोलह की जो काउंसलिंग हुई थी, इसमें टोटल फोर्टी टू हंड्रेड प्लस कैंडिडेट्स थे जिन्होंने काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किया था। तो कुछ कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर पाए, किसी वजह से भी कर, नहीं कर पाए हों। अब बोर्ड ने लास्ट मौका उन कैंडिडेट्स को दिया है। तो टोटल कैंडिडेट्स हैं टू हंड्रेड नाइन्टी नाइन ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं किया था। तो जो जो कैंडिडेट्स एब्सेंट थे जिन्होंने काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं किया था, उनको एक आखिरी एंड एक मौका दिया गया है। वो कैंडिडेट्स काउंसलिंग में हाजिर हो सकते हैं। टोटल दो सौ नाइन्टी नाइन, टू हंड्रेड नाइन्टी नाइन कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो इस काउंसलिंग में रह गए थे। तो उन सभी के लिए एक लास्ट में अपॉर्चुनिटी दी गई है। अगर आपकी अपॉर्चुनिटी मिस हो गई थी तो आप काउंसलिंग में जा सकते हैं। कब जा सकते हैं वो आपको दिखा रहा हूँ। फोर फरवरी दो हज़ार उन्नीस एंड फाइव फेब दो हज़ार उन्नीस, चार एंड पाँच फरवरी को आप काउंसलिंग दे सकते हैं। शेड्यूल इन्होंने अपलोड किया है, जे आप दे सकते हैं। शेड्यूल लिस्ट अपलोड की हुई है कैंडिडेट्स की मार्क्स के अकॉर्डिंग। तो ये देखिए, मार्क्स के अकॉर्डिंग कैंडिडेट्स की लिस्ट अपलोड कर दी है। टोटल टू हंड्रेड नाइन्टी नाइन कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिसका इस लिस्ट में नाम है। तो गाइज, इससे एक बात और क्लियर होगी कि क्लर्क का जो रिजल्ट कैंडिडेट्स वेट कर रहे थे उनके लिए ये बात है कि आपको थोड़ा सा वेट और करना पड़ सकता है, क्योंकि इनकी काउंसलिंग खत्म होने के बाद ही आपका जो फाइनल रिजल्ट है वो अनाउंस होगा। ओके, तो काफ़ी ज़्यादा जो बातें हैं वो क्लियर हो चुकी हैं इस नोटिफिकेशन से। इसका पीडीएफ का लिंक आपको दे दूंगा ताकि आप खुद इसको अच्छी तरह से पढ़ के देख सकें। ओके, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं वो सब कुछ इन्होंने जहाँ पे मेंशन किया हुआ है। ठीक है, annexure one A and B दोनों को आपने लेके जाना है। फाइल कवर में आपको वो फॉर्म फिल करके एंड साथ में अपने डॉक्यूमेंट्स की फोटो कॉपीज लगा के साथ में ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे लेके जाना है। टाइमिंग इन्होंने बताई हुई है। इसके अलावा कोई आपकी इंक्वायरी होगी तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओके ओके गाइज, आपने मुझे समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.